वर्णानाम अर्थसंघानाम रसानां छंदसामपि मंगलानां च कर्तारौ वंदे वाणी विनायकौ। नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशमाळंदि वल्लभम माधुर्यरसकल्लोलां शिवशक्त्यैकरूपिणीं अमृतानुभवार्थाय वंदे ज्ञानेशनंदिनीं रत्नाकराधौतपदां हिमालयकिरीटिनीं ब्रह्मराजर्षिरत्नाढ्यां वंदे भारत मातरम। मेरा अंतःकरण आज अत्यंत आह्लादित और आंदोलित है कि आज मेरे आराध्य छत्रपति Shivajimaharaj के बारे में कुछ बातचीत करने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ है, और वह भी उनके राज्याभि-, राज्याभिषेक के प्रसंग को लेकर के। शिवराज्याभिषेक दिन यह हमारे इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण स्वर्ण क्षण है। इस प्रकार का मेरा किया हुआ एक भाषण मुझे याद आता है। हमारे महाविद्यालयीन शिक्षा के वे दिन थे और एक आश्रम में भारतीय इतिहास के स्वर्ण क्षण की विभिन्न घटनाओं का अनेक वक्ता जब निरूपण कर रहे थे, वहां पर मैंने भारतीय इतिहास का सच्चा स्वर्ण क्षण वो है जिस दिन राजर्षि छत्रपति Shivajimaharaj रायगढ़ के ऊपर सिंहासन पर विराजमान हुए। दिनांक के अनुसार 6 जून ईसवी सन 1674 का वह दिन था और भारतीय तिथि के अनुसार जेठ शुक्ल त्रयोदशी का मुहूर्त था। उस समय वह स्वर्ण क्षण है, इसकी अनेक दलीलें मैंने दी थी।
लेकिन कालांतर में मुझे ऐसा लगने लग गया कि उस दिन को स्वर्ण क्षण कहना भी पर्याप्त गौरवमय शब्द नहीं है। जिस क्षण छत्रपति Shivajimaharaj सिंहासन पर विराजमान हुए, वह इस देश का संजीवक अमृत पर्व रहा। स्वर्ण क्षण होना बड़ी बात ही है, उसका वैभव, उसकी गरिमा निश्चित रूप से है ही, लेकिन मैं जब उसे संजीवक अमृत पर्व कहता हूं तो वह अत्यंत सार्थक बात मुझे लगती है। और वह इसलिए लगती है कि यदि यह घटना नहीं घटती, यदि यह प्रसंग साकार नहीं होता, तो पता नहीं इस देश का भावी काल में क्या होता। समाप्त प्राय होता जा रहा था यह राष्ट्र, नष्ट होती जा रही थी यहां की संस्कृति, सब कुछ छिन्न विच्छिन्न हो गया था। कहीं पर भी आशा की कोई किरण नहीं दिख रही थी। घना अंधकार सर्वत्र छाया था और सबको लगता था कि पता नहीं ये अंधकार कब दूर होगा, कैसे दूर होगा, शायद कभी दूर होगा भी नहीं। इतिहास के उस पर्व में शिवनेरी के किले पर जिजाऊ माता की कुक्षी से एक दिव्य बालक ने जन्म लिया और वो छोटा शिवबा आगे जाकर के छत्रपति Shivajimaharaj कहलाया। राज्याभिषेक तो उसका बहुत पश्चात हुआ, लेकिन अनेक राजाओं का राज्याभिषेक और छत्रपति Shivajimaharaj का राज्याभिषेक, इसमें महद अंतर है। छत्रपति Shivajimaharaj सारे अंधकार को चीर करके इस समाज को प्रकाश देने वाले सबसे श्रेष्ठ महापुरुष थे, इसमें कोई दो मत हो नहीं सकता।
क्या होता यदि छत्रपति Shivajimaharaj नहीं होते तो? कविराज भूषण की वाणी से ही सुन लीजिए, काशी होते कला जाती, मथुरा मस्जिद होती, शिवाजी न होत तो सुनत होत सबकी। घना अंधकार और भी घना हो जाता। काहे का था यह घना अंधकार? सदियों से इस संपूर्ण राष्ट्र में स्थिति इस प्रकार की हो गई थी। मुगलों का आक्रमण, यवनों के बर्बर अत्याचार, इससे यह राष्ट्र भयभीत हो गया था। वास्तव में यह सिलसिला आरंभ हुआ था 8वीं सदी में, लेकिन एक दो सदी का विराम होने के पश्चात पुनः जब यह सिलसिला आरंभ हुआ तो इतना भयावह था, वह केवल संपत्ति को लूटने के लिए किया हुआ आक्रमण नहीं था मित्रों, वह सारी संस्कृति को समाप्त करने का आक्रमण था। संपत्ति लूट करके तो लुटेरे चले जाते हैं, लेकिन इन लोगों की मंशा कुछ और थी। मंदिरों का विध्वंस करना, जानबूझ करके गोमाताओं की कत्ल करना, महिलाओं का अपहरण करना, उनके ऊपर अत्याचार करना, बिना किसी कारण के हिंदुओं का शिरच्छेद करके उनको नष्ट करना, केवल इसलिए कि वे हिंदू हैं, वे काफिर हैं। दिल्ली के बादशाह के स्वागत में एक दिन में 10,000 हिंदुओं के मस्तक काट करके उनके तोरण बनाए गए। ये जब विदेशी उस समय के यात्री लिखते हैं तो इसका क्या अर्थ है? 8 दिनों में 1 लाख से अधिक काफिरों की कत्ल, कोई स्त्री सुरक्षित नहीं, खेत में कोई अनाज सुरक्षित नहीं, कोई व्यक्ति सुरक्षित नहीं, कब क्या हो जाएगा, किसका, इसका किसी को पता नहीं। ऐसी स्थिति में सदियाँ गुजर रही थी। एक आध दो वर्ष के लिए भी इस प्रकार का आक्रमण हो जाए तो समाज नष्ट भ्रष्ट हो जाता है। सदियों तक जब इस प्रकार के आक्रमण चलते हैं और वे सारी संस्कृति को, सारे धर्म को, सारी राष्ट्रीयता को नष्ट करने के लिए चलते हैं, तो कैसे कौन अपना मस्तक फिर ऊपर उठा सकता है?
छत्रपति Shivajimaharaj के राज्याभिषेक का वैशिष्ट्य यह है, उसका महत्व यह है कि इस महान पुरुष ने दिखा दिया कि हां, इसका भी प्रतिकार किया जा सकता है, यह सब नष्ट किया जा सकता है, नई रोशनी लाई जा सकती है, प्रकाश पर्व का आरंभ किया जा सकता है। और ये सब उस महापुरुष ने अपनी आयु के, आपको जान करके आश्चर्य होगा, पंद्रहवें वर्ष में आरंभ किया था। मुगलों के एक सरदार शाहजी राजे के वे सुपुत्र थे और शाहजी राजे को दक्षिण में अपनी सूबेदारी के लिए रहना आवश्यक था। लेकिन शाहजी राजा के मन में एक सपना था। ध्यान रखना, छत्रपति Shivajimaharaj सिंहासन पर बैठे, यह केवल उनके मन की इच्छा अथवा जनता के मन की इच्छा की बात नहीं, स्वयं श्री शाहजी महाराज को लगता था कि यहां के राष्ट्रीय लोगों का साम्राज्य स्थापित होना चाहिए, इन मुगलों के अत्याचारों का मुकाबला किया जाना चाहिए। लेकिन वे विवश थे, परिस्थितियां अत्यंत प्रतिकूल थी। मन में उनकी इच्छा तो थी और उनकी इच्छा मन में जो थी उसी का प्रतिबिंब छत्रपति Shivajimaharaj के राजमुद्रा में हम लोगों को मिलता है। जो राजमुद्रा यह कहती है, प्रतिपच्चंद्र लेखे व वरदिष्णुर विश्ववंदिता शाह सुनो शिवस्यैषा मुद्रा भद्राय राजते। इसमें जो उल्लेख किया गया है, प्रतिपच्चंद्र लेखे व प्रतिपदा के चंद्र के समान वर्धिष्णु। प्रतिपदा का चंद्रमा किसने देखा है? प्रतिपदा के दिन चंद्रमा का दर्शन नहीं होता है मित्रों, वो द्वितीया को होता है। लेकिन उसकी बिल्कुल स्पष्ट कोर प्रतिपदा को भी होती है, जो दिखती नहीं है लेकिन होती है। शाहजी महाराज के मन में जो भाव थे वो दिखते नहीं थे लेकिन वो थे, और इसीलिए शाहजी ने स्वयं राजमाता जिजाऊ को और छोटे शिवाजी को वापस पुणे भेजा।
पुणे की स्थिति क्या थी? आदिल शाही के बर्बर अत्याचारियों ने इस छोटे से पुनवई को इतना बेचिराग कर दिया था, नष्ट कर दिया था, गधों के हल यहां पर चलाए थे, पुणे का अस्तित्व समाप्त हो गया था। धन्य है राजमाता जिजाबाई साहेब, छोटे शिवाजी को लेकर के वे यहां पर आई। छोटे शिवाजी के आरंभ से ही जो लक्षण उन्होंने देखे थे और जिस प्रकार महाभारत की और रामायण की कथाएं सुना करके उसके संस्कार उनको दिए थे, उसके अनुसार उस छोटे से शिवा ने यहां पर पुनः श्री गणेशा किया। और वो कैसे किया पता है? मुगलों ने जिस पुणे का सर्वनाश कर दिया था, उस पुणे के स्थान पर छोटे से शिवबा ने, पंद्रह वर्ष के शिवबा ने सोने का हल चला करके सबसे पहले प्रतिष्ठा की है गणपति की। आज भी वो गणपति का देवालय हम लोगों को कस्बा पेठ में देखने मिलता है मित्रों, जिसकी स्थापना छत्रपति Shivajimaharaj ने स्वयं की है और यह सब जिजाऊ माता की निगरानी में की है। शाहजी महाराज की दृष्टि ऐसी थी, उन्होंने स्वयं छोटे शिवबा को पढ़ाने के लिए दादोजी कोंडदेव, बालकृष्ण मुजुमदार, सोनोपंत डबीर ऐसे अत्यंत प्रतिभाशाली विद्वान पुरुषार्थी लोगों को भेजा था। राजमाता जिजाबाई से प्रेरणा पाकर के और इन लोगों से सारा प्रशिक्षण लेकर के छोटा बाल शिवाजी किस अवस्था में तैयार हो गया था पता है आपको? पंद्रह वर्ष के आपके घर के बालक क्या करते हैं जरा देखो, और शिवाजी ने क्या किया था सुनो। पंद्रह वर्ष का शिवाजी अपने मित्रों को अपने साथ में लेकर के रायरेश्वर के भगवान शिवजी के मंदिर में जाकर के प्रतिज्ञा करता है कि मैं हिंदू साम्राज्य की स्थापना करके रहूंगा। पंद्रह वर्ष का शिवाजी, चारों ओर अंधकार, पिताजी सरकारी नौकरी में, लेकिन उसी समय से शिवाजी ने पुणे में एक सरदार की तरह रहना आरंभ कर दिया। वो न्याय करने लग गया। कैसा न्यायी था ये राजा! उतनी छोटी अवस्था में भी उसने रांझा के एक पटेल ने एक विधवा पर अत्याचार किया। यह बात जब सुनी तो उसको बांध करके बुलाया और अपनी मां के सामने न्याय करते हुए कहा, इसके हाथ तोड़ो, पग तोड़ो, काटो। स्त्री के ऊपर अत्याचार करने वाला कोई भी दंड का ही पात्र होता है। पंद्रह वर्ष का शिवाजी, ये सारी उसकी उस समय की अवस्था तैयारी करने की थी। और यह तैयारी करने के लिए सबसे पहले लोगों को बसाना चाहिए, लोगों को विश्वास दिलाना चाहिए। क्या बताऊं, छत्रपति Shivajimaharaj का शौर्य आप लोगों को पता होगा, अरे सारे संसार को पता है, लेकिन उनकी अर्थनीति पता? सोलह साल के शिवाजी ने इस पुणे को पुनर्वसित करने के लिए, पुनः बसाने के लिए सबसे पहले किसानों को बुलाया। खेती आरंभ करो। खेती करे कैसे? बीज नहीं, खाने के लिए हमें कुछ नहीं। Shivajimaharaj ने स्वयं अपने खजाने से इन सब किसानों को बीज देने की व्यवस्था की। इन सब किसानों को एक वर्ष के लिए पर्याप्त होगा, उनके परिया लोगों को, परिवार के लोगों को इतना अन्न धान्य देने की व्यवस्था की मुफ्त में। पांच वर्षों तक आपके ऊपर कोई कर नहीं होगा, यह बता दिया। किसान प्रफुल्लित हो गए और किसानों ने जैसे ही भूमि को जोतना आरंभ किया और भूमि में से सोना निकलना आरंभ हुआ तो अपने आप सारी जातियां उभरने लगी। सभी प्रकार के, चाहे लुहार है, चाहे सुतार है, चाहे सुनार है, चाहे कुम्हार है, चर्मकार है, कोई भी, सभी प्रकार की जातियों के लोग जब उनको व्यवसाय मिलने लग गया तब आकर के बसने लगे। पुणे का विस्तार होने लग गया, पूना बढ़ते गया, आज भी बढ़ते ही जा रहा है। ये शिवाजी की पुण्याई है, ध्यान रखना।
इन आने वाले लोगों को यह विश्वास हो गया कि इस युवा शिवाजी में शौर्य है, इसकी नैतिकता परिपूर्ण है, इसकी दृष्टि में न्याय है। उन्हीं लोगों में से छत्रपति ने अपनी सेना का निर्माण करना आरंभ किया और इसमें सबसे बड़ी प्रेरणा राजमाता जिजाऊ की थी। बात क्या थी? राजमाता जिजाऊ छत्रपति शिवाजी को और उनके साथियों को एक बात समझाती थी कि अरे एक बात ध्यान रखो, ये बाहर से आए हुए यवन, ये मुगल संख्या में अल्प होकर के भी हम पर राज करते हैं और आपको गुलामों का जीवन जीना पड़ता है। इसका कारण आप लोगों की आपस की लड़ाइयां हैं। मराठा मराठा के साथ लड़ता है, हिंदू हिंदू को मारता है। हम लोगों को आपस में लड़वा करके ये लोग हम लोगों को गुलाम बना करके रखे हैं और राज कर रहे हैं। सबसे पहली एक बात करनी आवश्यक है, समाज का संगठन करना आवश्यक है। छत्रपति Shivajimaharaj ने इन सारे संस्कारों को अपने साथियों को प्रदान किया है। उनके सारे साथी इन भावनाओं से भरे हुए थे। उन सबको एक राष्ट्रीय दृष्टि की आवश्यकता थी। इनमें से किसी को भी नहीं लगा कि निर्माण होने वाला राज्य या चला हुआ हमारा अभियान शाहजी के बेटे शिवाजी के राज्य के लिए है, ऐसा नहीं लगता था। Shivajimaharaj ने कभी नहीं कहा कि ये राज मेरा है। वे कहते थे राज्य शंभु महादेवा से, ये तो भगवान का राज है। और इसलिए हर मावला के अंतःकरण में एक भूमिका थी कि मैं जो कुछ कर रहा हूं यह भगवान के लिए कर रहा हूं। मैनेजमेंट की बात आजकल चलती है ना, forming the team and then storming the team. कैसे स्टॉर्म किया है छत्रपति Shivajimaharaj ने अपनी टीम को, जरा देखिएगा। उसका परिणाम यह था मित्रों, हर व्यक्ति को यह लगता था कि मेरे घर के काम से भी यह राष्ट्र का कार्य अधिक महत्वपूर्ण है। विवाह की पत्रिका लेकर के आने वाला तानाजी, अपने बेटे के विवाह की पत्रिका लेकर के आने वाला तानाजी कोंडाना को मैं जीतूंगा ये करके जाता है।
छत्रपति Shivajimaharaj के मना करने पर भी जाता है, नहीं ये अवसर तो मुझे मिलना चाहिए, मुझे तो तानाजी के एक वाक्य में सारी भगवत गीता दिखती, एक वाक्य में सारी भगवत गीता दिखती है। आधी लगीन कोंढाण्याचे मग रायबाचे। नेशनल ड्यूटीज फर्स्ट, राष्ट्र पहले, देश पहले। तानाजी ने प्राणार्पण करके जिजा माता की उस इच्छा को पूर्ण किया, कोंढाणा स्वराज्य में आया। स्वराज्य की स्थापना ये Shivajimaharaj के द्वारा दिया गया महामंत्र था। और इस महामंत्र को लेकर के जब उनका राष्ट्र उभरने लगा, संकट तो आने ही वाले थे, संकटों को झेलते झेलते ही तो आगे बढ़ रहे थे। कितने कितने संकट आए। छत्रपति Shivajimaharaj के जीवन की पांच घटनाएं ऐसी है जिनमें से एक घटना भी उनको सारे विश्व में आलोकित कर सकती है। उतना सब बतलाने का आज का समय नहीं है। अफजल खान का वध, शाइस्ते खान का पराभव, आगरा से पलायन, सिद्दी जंजीर के साथ लिया हुआ लोहा, ये एक एक घटनाएं ऐसी है जिनमें उनके सारे गुणों की परीक्षा थी। लेकिन इन सारी बातों में छत्रपति Shivajimaharaj जीतते गए। इसके पीछे एक बड़ा महत्वपूर्ण कारण यह था कि उनके साथ के हर मामले को, हर सैनिक को यह लगता था कि यह धर्म का कार्य है, ये शिवबा राष्ट्र के लिए, समाज के लिए कर रहे हैं। कल्पना कर सकते हैं आप, इसी पुणे में तीन वर्षों से बैठा था शाइस्ते खान, एक लाख की फौज लेकर के, और केवल दो सौ अस्सी सैनिक लेकर के Shivajimaharaj आए और एक रात्रि में उसका पराभव करके चले गए। It's wonderful. भागना पड़ा उसको यहां से, कुछ नहीं कर पाया। यह सारी घटनाएं इतिहास के अलंकार है और स्वतंत्र रूप से देखने का विषय है। मुख्य बात यह है, यह सब करते समय Shivajimaharaj के सम्मुख अपना पूर्वेतिहास भी था। उनसे पूर्व विजयनगर के साम्राज्य में, हिंदू साम्राज्य में 300 वर्षों तक लक्ष्मी का वैभव कोई भी देख सकता था। महाराज को पता था इसका नाश दो कारणों से हुआ। तालीकोट की लड़ाई में विजयनगर का साम्राज्य गया, इसका कारण पहली बात तो आपस की भेद नीति, भेदियों ने जाकर के शत्रुओं को रहस्य बतला दिया, एक। और दूसरा, एक रामराय के मारे जाने जाते ही सारी सेना भागने लगी, क्योंकि सब लोगों की निष्ठाएं व्यक्तिगत निष्ठाएं थी। छत्रपति Shivajimaharaj ने व्यक्तिगत निष्ठाओं को समाप्त कर दिया। ये राज्य छत्रपति Shivajimaharaj का नहीं है, यह श्री भगवान का राज्य है, ये हमारी परंपरा का राज्य है, ये भगवा झंडा का राज्य है, भगवी ध्वज का राज्य है। और इसी का परिणाम ये था कि महाराज स्वयं इन सब के बल पर बड़े-बड़े युद्ध जीतते गए। उनकी व्यवहार नीति, उनका कौशल, यह सब अद्भुत था। और उन्होंने स्वयं एक स्वतंत्र राज्य निर्माण कर लिया था। आदिल शाही, कुतुब शाही, डच, अंग्रेज, पोर्तुगीज, इन सब पापियों को पराभूत करके उन्होंने अपना साम्राज्य निर्माण तो कर लिया, लेकिन वे कहलाते थे लुटेरे। स्वतंत्र भारत में भी बहुत सारे लोग उनको बहुत दिनों तक लुटेरा कहते थे, या बाद में कहने लगे गलत मार्ग पर चला हुआ देशभक्त। उस समय के एक महान पंडित काशी के कागा भट्ट, गागा भट्ट जी ने इस बात को पहचाना और सोचा कि यह सब व्यर्थ होगा यदि इस महान पुरुष का राज्याभिषेक नहीं किया गया। इसलिए वे स्वयं तैयारी करके आए महाराज को आग्रह किया, ये बात गले उतार दी कि आपको अपना राज्याभिषेक स्वयं के लिए नहीं करना है, आपको अपना राज्याभिषेक इस संस्कृति के, इस राष्ट्र के पुनरुद्धार के लिए करना है। संसार को दिखना चाहिए कि हिंदू भी राजा हो सकता है, क्योंकि हमारी भ्रष्ट धर्म संस्था ने लगभग इसी प्रकार का चारों ओर वातावरण निर्माण कर दिया था कि क्षत्रिय तो कोई है ही नहीं, कोई राजा बन सकता नहीं। अत्यंत महान विद्वान गागाभट्ट ने इन सारे विद्वानों को चुप करके, उनको चुप करने के लिए ग्रंथों को लिख करके, प्रमाण दे करके, और किस प्रकार छत्रपति का पुनः सिंहासन पर बैठना इस राष्ट्र के उदय के लिए कारण होगा ये दिखाया। और वह मंगलमय क्षण आया। मित्रों, आज Shivajimaharaj केवल इधर उधर दौड़ करके, घूम फिर करके यवनों का पारिपत्य करने वाले, सज्जनों की रक्षा करने वाले और आवश्यकता पड़ने पर धन के लिए सूरत जैसे शहर को लूटने वाले सामान्य योद्धा नहीं रह गए। उनको सिंहासनाधिष्ठित करना यह धर्म संस्था का कर्तव्य था। जो राजा सिंहासन पर विराजमान होता है उसकी सारी धर्म की जो प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया के अंतर्गत उसको राजचिन्ह धारण करने का अधिकार, उसके स्वयं की देह की शुद्धि, जो सिंहासन निर्माण किया जाता है उसके भी अनेक संस्कार, और इस प्रकार जब सारे संस्कारों के पश्चात जैसे भगवान श्री राम का राज्याभिषेक हुआ, वैसे छत्रपति Shivajimaharaj का राज्याभिषेक होगा, तब लोगों की आंखें खुलेगी और लोगों के ध्यान में आएगा ये केवल योद्धा नहीं है, ये लुटेरा नहीं है, ये हिंदू पद पातशाही को स्थापित करने वाला, स्वराज्य को पुनर्स्थापित करने वाला, हिंदू साम्राज्य को पुनर्स्थापित करने वाला महान राजा है।
भारत की परंपरा में राजा को ईश्वर का अंश माना जाता है, उसका सम्मान अत्यधिक होता है। व्यक्तिगत रूप में शिवाजी को इसकी आवश्यकता नहीं थी, लेकिन समाज की दृष्टि बदलने के लिए और पापी विदेशी शासकों की दृष्टि को बदलने के लिए इसकी अत्यंत बड़ी आवश्यकता थी। और इसलिए वह मंगलमय दिन आया और छत्रपति Shivajimaharaj जो अब तक केवल शिवाजी शिवाजी कहलाते थे, वीर शिवाजी कहलाते थे, वे गो ब्राह्मण प्रतिपालक राजाधिराज महाराज छत्रपति Shivajimaharaj बने। ध्यान रखना मित्रों, ये राज्य धर्म की संस्थापना के लिए है और धर्म की संस्थापना इसका सीधा अर्थ है सज्जनता की संस्थापना। छत्रपति Shivajimaharaj ने इस देश की गुलामी को नष्ट करने के लिए, इस देश की अत्यंत गुलाम दृष्टि को नष्ट करने के लिए सबसे पहला काम किया है भाषा शुद्धि। उस समय सारा व्यवहार फारसी भाषा में होता था। Shivajimaharaj ने स्वयं फारसी शब्दों का प्रयोग करने पर बंदी कर दी और उन्होंने इसके लिए राज व्यवहार कोश रघुनाथ पंडित के द्वारा निर्माण कराया। राज व्यवहार कोश, इसका अर्थ होता है पॉलिटिकल टर्मिनोलॉजी। जिस प्रकार अष्ट प्रधान मंत्री, अष्ट प्रधान मंडल होता था, भगवान श्री राम का उसी प्रकार का अष्ट प्रधान मंडल, उनके संस्कृत नाम पंचांग की शुद्धि के लिए उन्होंने कृष्णम भट्ट जी से कर्ण कौस्तुभ ग्रंथ लिखवाया। गौओं का कटना समाप्त हो गया। जहां जहां मस्जिद थी Shivajimaharaj ने उसको कभी हाथ नहीं लगाया, यदि वह मंदिर को तोड़ करके नहीं बनी है, लेकिन मंदिर को तोड़ करके बनी हुई मस्जिदों को उन्होंने उतारा, उतरवाया। इतिहासकार जिन बातों को छिपाते हैं उन बातों को भी मैं बतलाना चाहता हूं, लेकिन ऐसे मत मानना कि वे किसी भी प्रकार असहिष्णु थे। उनकी सेना में कितने सारे मुसलमान अधिकारी थे, उनका सारा तोपखाना तो दौलत खान के पास था। ये सारे अत्यंत वफादार एकनिष्ठ लोग थे, उनका सम्मान भी था। छत्रपति Shivajimaharaj नहीं, छत्रपति Shivajimaharaj के एक भी सैनिक ने कभी एक भी मस्जिद को हाथ नहीं लगाया, कुरान की प्रति का अपमान नहीं किया, किसी अवलिया फकीर को कष्ट नहीं दिया, किसी महिला पर हाथ नहीं उठाया। संपूर्ण सैनिकों को इतना नीतिमान बना देना कैसे संभव हुआ? इसका मूल राजा स्वयं वैसा था। कालो वा कारणम राज्ञाम राजा वा काल कारणम इति ते संशयो माभूत राजा कालस्य कारणम यथा राजा तथा प्रजा। अनीति का एक भी प्रसंग Shivajimaharaj के जीवन में सहा हुआ भी आपको मिलेगा नहीं। कहा किया हुआ तो मिलेगा ही नहीं, सहा हुआ भी मिलेगा नहीं। जहां जहां अनीति है उन्होंने दंड दिया ही दिया है, और जिसने अच्छा काम किया है उसको पुरस्कार भी दिया ही दिया है। धर्म संस्थापना का अर्थ रीएस्टैब्लिशमेंट ऑफ मॉरल वैल्यूज ये होता है, और वो उन्होंने करके दिखाया और लोगों के भीतर इस प्रकार का भाव भर दिया। कल्पना कर सकते हैं आप कितने कितने बलिदानों की कैसी कैसी गाथाएं मैं आपको बताऊं। कैसा वो मुरारबाजी, कैसा बाजी प्रभु देशपांडे, अरे कितने कितने नाम। Shivajimaharaj इन सबको याद करके इस सिंहासन पर विराजमान हुए, ध्यान रखना मित्रों। और प्रजा के भीतर वे भाव भर दिए कि इस राज्य को प्रजा संभाल सकती है। कभी इतिहास में आपने देखा राजा के अभाव में प्रजा स्वयं शत्रु का प्रतिकार करती रहे? और राजा के अभाव में क्या एक नेपोलियन कुछ दिनों के लिए बंदी बनाया गया था, उसी के एक सरदार ने, मैलेट ने, उसकी पत्नी उनके बच्चों को कारागृह में रख करके उसका राज्य हथिया लिया था। कब बाप को मार करके मैं सिंहासन पर बैठता हूं, ऐसी प्रतीक्षा करने वाले मुगल सम्राट बादशाह, या कैसे भाई को कारागृह में ठूस करके मैं सिंहासन ले लूं, ऐसी कुनीति रचने वाले ये लोग, ऐसी स्थिति में इस प्रकार के लोगों को निर्माण करना, जो भूल करके भी अनीति नहीं करेंगे और भूल करके भी अराष्ट्रीयता का स्वीकार नहीं करेंगे, सामान्य बात नहीं थी। याद करो, छत्रपति Shivajimaharaj चले गए, उनके पश्चात संभाजी महाराज को भी पापी औरंगजेब ने कपट से मरवाया। 25 वर्षों तक इस देश को राजा नहीं था, महाराष्ट्र को राजा नहीं था, लेकिन यहां के राज्य को जीतने के लिए आया हुआ औरंगजेब यहीं पर गाड़ा गया, लेकिन वह महाराष्ट्र को जीत नहीं पाया, क्योंकि पूरी जनता लड़ रही थी। राजा के बिना जनता 25 वर्षों तक लड़ रही थी, क्योंकि हर एक को लगता था मेरे भीतर शिवाजी है, मैं शिवाजी का अंश हूं। शिवाजी की ये शिक्षा, यह राष्ट्र की संजीवनी है और इस शिक्षा का जागरण आज अत्यंत आवश्यक है। मित्रों, लोग कभी-कभी Shivajimaharaj की नीति के साथ नेपोलियन की अथवा लेनिन की अथवा अन्य राजाओं की तुलना करते हैं। ध्यान रखना, छत्रपति Shivajimaharaj यदि किसी की पंक्ति में आ सकते हैं तो वे केवल भगवान श्री राम और श्री कृष्ण के वंशजों की ही पंक्ति में आ सकते हैं। इन सबके साथ उनकी तुलना हो नहीं सकती, उनके जैसा राजा कोई हुआ नहीं। स्वामी विवेकानंद महाराज कहा करते थे, रामायण और महाभारत के सारे सद्गुणों को इकट्ठा करेंगे तो उनकी साक्षात मूर्ति आपको शिवाजी में दिखेगी। That is Shivaji. संपूर्ण जीवन में अनीति का एक काम नहीं, किसी के साथ पक्षपात का व्यवहार नहीं, प्रजा के साथ पिता के समान पिता के वात्सल्य से प्रेम। सारे सैनिकों को यह कहकर के रखा था कि एक भी इस प्रजा के खेत के एक तिनके को भी हाथ मत लगाना, जो कुछ लेना है खरीद करके ले सकते हैं। एक भी मावले ने, एक भी सैनिक ने कभी किसी स्त्री का अपमान नहीं किया। यह सामान्य बात है। यह सारा धर्म का, ध्येयवादिता का, उच्च जीवन का संक्रमण Shivajimaharaj से उन सैनिकों में हुआ था और वो परंपरा में होता रहा।
और इसीलिए चाहे स्वामी विवेकानंद है, चाहे लोकमान्य तिलक है, चाहे सावरकर जी है, स्वातंत्र्यवीर सावरकर जी है, चाहे नेताजी सुभाष चंद्र बोस है, इन सब के सामने छत्रपति Shivajimaharaj की मूर्ति रही है। उनके अंतःकरण में उन्हीं की स्फूर्ति रही है। और यदि हमें आज भी हमारे राष्ट्र को अजेय बनाना है और सारे विश्व में सर्वश्रेष्ठ बनाना है तो ध्यान रखना, Shivajimaharaj का राज्याभिषेक रायगढ़ पर कब हुआ उसको तो याद कीजिए, उसका तो आनंदोत्सव कीजिए, लेकिन अपने हृदय के सिंहासन पर Shivajimaharaj को स्थापित कीजिएगा। हमारे हृदय के सिंहासन पर Shivajimaharaj स्थापित होंगे तो अपने आप भगवान श्री राम के, भगवान श्री कृष्ण के सारे गुण उसमें प्रतिबिंबित होंगे। हमारा जीवन आदर्श बनेगा, उसके कारण भारत माता का भाल उज्जवल होगा। हमारा पुरुषार्थ छत्रपति Shivajimaharaj का अनुसरण करने में है, ध्यान रखना। भारत माता आज इसी बात की प्रतीक्षा करती है और इसलिए औरों के अंतःकरण में शिवाजी की स्थापना कब होगी इसके लिए प्रयास करते रहिएगा, लेकिन अपने स्वयं के अंतःकरण में Shivajimaharaj की प्रतिष्ठा आज ही कीजिएगा। भारत माता की जय, छत्रपति Shivajimaharaj की जय।